लायन्स गेट पोर्टल क्या है? 8 अगस्ट 2024 को सुबह 8 बजे और रात 8 बजे आपके सपनों की इच्छाएं कैसे पूरी करें? प्रकट कैसे करें? सब कुछ जानने के लिए वीडियो पूरा देखें. लायन्स गेट पोर्टल के बारे में जानने के लिए आवश्यक जानकारी. हर साल, आठवे महीने अगस्ट के आठवे दिन और इसके आसपास, एक ब्रमांडिय और संरेखन होता है, जिसे लायन्स गेट पोर्टल या लायन्स गेटवे कहा जाता है. लॉयन्स गेट पोर्टल उस समय को चिनित करता है जब हम शारीरिक और आध्यात्मिक शेत्रों के बीच प्रवाहित हो रही बड़ी हुई ब्रमान्डिय उर्जा का सचेत रूप से अवलोकन करते हैं ये उर्जाय आंकार्ट के रूप में दर्शाई जाती हैं जो अनन्थ विस्तार आत्मा के क्शेत्रों के साथ संग उच्छ स्तर के प्रकाश का एकी करन और प्रचुर्ता के साथ संरेखन की संभावना को इंगित करती हैं इस साल दो हजार चौवीस में आंध्युतिश में यह आठ सार्व भॉमिक वर्ष है टू प्लस जीरो प्लस टू प्लस फॉर इकुल्स एट जो इस साल को आठ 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 लोयन्स गेट पोर्टल बनाता है लोयन्स गेटवे की उर्जा पहले से कहीं अधिक बढ़ाई गई है नई ब्रमांडिय प्रकाश और उर्जा की तरंगे हमारे लिए आशिर्वाद और उत्थान करने के लिए प्रवाहित हो रही है इस आध्यात में गेटवे की जड़े प्राचीन मिस्रवासियों से लेकर है इसे गूर इसाय धर्म में छिपा हुआ पाया जा सकता है और हजारों वर्षों से इसे एक पवित्र उर्जा सक्रिय करने के समय के रूप में देखा और सम्मानित किया गया है आठ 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 लोयन्स गेट पोर्टल को पावहाउ संख्या आठ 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 सिंग राशी में सूर्य की उपस्तिती और हमारे सूर्य के साथ सीरियस तारे के संरेखन द्वारा चिनित किया गया है सीरियस अकसर ग्रह ब्रहस्पती के विस्तार शील गुनों से जुड़ा होता है और इसमें कार्य और उपलब्धी के लिए उर्जावान प्रेरना होती है जो आशीरवादों को आपके जीवन में प्रकट करने और प्राकृते कूर्जा के साथ सचेत रूप से सह निर्मान करने के लिए एक खुली खिलकी प्रदान करता है जैसे ही सीरियस तारा हमारे सूर्य के साथ संरेखित होता है और आन की पट्टी सीधे गीजा के पिरामिट के साथ संरेखित होती है और प्रित्वी से हमारे दृष्टिकोन से ऐसा प्रतीत होता है कि सीरियस सबसे चमकीला तारा जिसे हम देख सकते हैं प्रित्वी के करीब आ थोड़े ब्रमांडिया द्रिष्टिकों के लिए सीरियस तारा हमारे सूर्य से दो गुना बढ़ा है और 26 गुना अधिक चमकिला है। नुमरोलजी में आंक आठ को अनंत प्रतीक अनंतता द्वारा दर्शाय जाता है और यह प्रतिविम संतुलन अवसर आशावाद और परिवर्तन के विशयों का प्रतिनिदित्व करता है। यह एक शक्तिशाली समय है जब आप अपने विचारों, भावनाओं और कार्यों को अपने इच्छित परिनामों के साथ संरेखित कर सकते हैं। परिवर्तन को गले लगाने से आने वाली सुन्दरता को स्वीकार करना चाहिए। आठ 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 लोयन्स गेट फोर्टल के दिन, आठ अगस्त को अपनी इच्छाओं को साकार करने के लिए, सुबह आठ बजे और शाम आठ बजे कुछ विशिष्ट कदम उठाये जा सकते हैं। सुबह आठ बजे 1. ध्यान्द मेडिटेशन सबसे पहले एक शान्द स्थान पर बैठे और ध्यान करें। अपनी सासों पर ध्यान केंद्रत करें और अपने मन को शान्द करें। 2. आभार प्रकट करें ग्राटिट्यूड उन सभी चीजों के लिए आभार प्रकट करें जो आपके जीवन में हैं। यह आपको सकारात्मक उर्जा के साथ संरेखित करें। 3. इच्छा लिखें इच्छा को साकार करने के लिए द्रिल संकल्प करें। एक साफ कागस पर अपनी इच्छा को सपष्ट और सकारात्मक शब्दों में लिखें। जैसे की, मुझे अपने जीवन में आर्थिक समृद्धी प्राप्थ हो रही है। धन्यवाद ब्रम्हांड। चार, विजुलाइज करें, अपनी इच्छा को पूरा होते हुए। महसूस करें और इसे विजुलाइज करें। जितना संभब हो सके इसे जीवन्त और वास्तविक बनाए। पाँच, आभार प्रकट करें, ग्राटिटूड अंत में, एक बार फिर से उन सभी चीजों के लिए आभार प्रकट करें जो आपके पास हैं और जिनके लिए आपक्रितग्य हैं। शाम आठ बजे, एक, ध्यांद मेडिटेशन फिर से ध्यांद करें और अपनी उर्जा को केंद्रित करें। दो, इच्छा को पढ़े, रीड यो विष्ट सुबह लिखी गई इच्छा को फिर से पढ़े और इसे जोर से बोले। तीन, विजुलाइज करें, विजुलाइज अपनी इच्छा को फिर से विजुलाइज करें और इसे पूरा होते हुए महसूस करें। चार, रिलीज करें, रिलीज अपनी इच्छा को ब्रम्हांद को सौप दें। यह विश्वास रखें कि आपकी इच्छा पूरी होगी. 5. आभार प्रकट करें, ग्राटिट्यूड अंत में, एक बार फिर से उन सभी चीजों के लिए आभार प्रकट करें जो आपके पास हैं और जिनके लिए आपक्रितग्य हैं. इन दोनों समय पर सकारात्मक उर्जा के साथ अपनी इच्छाओं को केंद्रित करने से आपकी मनोकामनाय पूरी होने की संभावना बढ़ जाएगी.